से उडिशा देश की विकास ज्यात्रा के ग्रोथ एंजिन पर की एक होगा। साथियों, हम लोग जब चार जून के नतीजे चल रहे थे, मैं तो अपने काम में कुछ बेस्ट था। बाद में फॉन्फिन आराज चुरू हो गए, तो मैंने किसी को पूछा, यार यह तो ठीक है, आकड़े माकड़े तो, मुझे यह बताओ कि इवियम जिन्दा है कि मर गया। क्योंकि ये लोग ताय कड़के बैठे थे, कि भारत के लोक्तंत्र और लोक्तंत्र की प्रक्रियात्य प्रती विश्वासी लोगों का उड़ जाए। और लगा सार, इवियम को गाली देना। और मुझे तो लगता हुथा कि साइदी इस बार, वो इवियम की अर्थी निक्याश सो जुलू से का लेंगे। लेकिन चार जुन शाम आते आते, उनको ताले लग गए, इवियम ने उनको चुप कर दिया। ये ताकत है भारत के लोग संत्र, ये ताकत है भारत की निस्पत्ता की, ये भारत की ताकत है भारत के चुनावी तंत्र की, चुनावायो की, और मैं मानता हूँ कि ये, आशा करता हूँ कि, पांच साल तो अब इवियम साइद में जे नहीं सुराइदेगा, लेकिन जब उन करके नाजली की चुरुआ का लिए लुकिन के सुत्र ने के सब्बाब बहुत काउब है अब देखे चुनाओ के समय मैंने पहली बार देख रहा है शायद हर तीसरे दिन इलेक्षन कमिशन के काम में रुकावाट आये इसके लिए सुप्रीम कौड के दरवाजे खट-खट आये बाती बाती के अप्लिकेशन और एक ही टोली थी और लोग तंत्र के प्रतिक दिन का भरो भार अभिस्वास है ऐसे लोग सुप्रीम कौड का उप्योग करते हुए कैसे रुकावट डाले इसका अंदिरंतर प्रियास करते रहें और चुनाव आयोक की ताकत का एक बड़ा हिस्सा अधालतों में इस पी कबरस में चुनाव के पी कबरस में यानि कितनी निराशा लेकर के ये लोग मैदान में आये थे कि उन्होंने पूरा हमला उसी इंस्टिटूट पे लगा दो ताकि चुनाव के कोई भी परणाम आये हम दुनिया के सामने भारत को भी बरणाम कर लें ये शडियंत्र का हिस्सा था दोस्तों और कभी भी देश उनको माप नहीं करेगा साथियों इंडी गड़बंदन वाले जब इविन का विरोग करते हैं तो मैं सिरफ एक चुनाव के रूप में नहीं गेठता हूँ मैं मानता हूँ इन लोग मन से पिछली शताबदी के सोच वाले लोग है वे टेक्नलोजी को हम महत्व न समत्ते हैं तेक्नलोजी स्विकार करने को तयार है और यह सिरफ EBM में दिखाई दिया ऐसा ने यूपी आई में दिखाया जब हमने कहा है हिंदुस्तान के लोग डिज हीरे जusalा की पद्दी है आगे बढ़ नहां ऊटनाया आप कैसे मद़के वरक देखिए उस आधार तो रोकलेक लिए सुप्रिम कोड़ में लोग बाठ जाने के परिशानियों और यानि मूरट एम प्रक्तिल कर विरोधी आधुनिक्ता के विरोधी टेक्नोलोजी के विरोधी इंडी अलाइंस हमने देखा है कि साथ्यों इस देश के लिए कि यह भी चिंता का विशह है कि विश्व में भारत के लोकतंत्र की ताकत को कम आकने का प्रयाज़ और कितना एक्ष्ट्रीम है मैं दुनिया में ढोल पीट रहा हूं कि हम मदर आप डेमोग्रेसी हैं और यह दुनिया में जा करें के बता रहे हैं नहीं नहीं हमारे देश में देमोग्रेसी सा कुछ नहीं कि मोधी बेट गया है यह चाय बेचने वाला यहां पहुंच कैसे गया कुछ तो गड़बड़गी होगी यह जो इनकी मनस्तिती है भारत के नागरीकों को चुनाव प्रक्रिया के प्रतिया विस्वात पदा कड़े का जो उनका शडियंत्र है झाल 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 झाल